Squealed का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Squealed का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जिसे स्क्वील किया गया हो या जो स्क्वील किया गया हो उसे हम एडजेक्टिव के रूप में Squealed कह सकते हैं। इसके अलावा Squealed जो है वो स्क्वील का पास्ट टेंस और पास्ट पार्टिसिपल होता है, यानी कि स्क्वील की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Squealed. और स्क्वील का अर्थ होता है चिल्लाना, किलकारी मारना, कूकना, भेद खोलना, किकियाना या चिचियाना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वह सुअर की तरह चिल्लाया तो आप कहेंगे he squealed like a pig, he squealed like a pig. या अगर आप ये कहना चाहें कि वह अपने दोस्तों पर चिल्लाया तो आप कहेंगे he squealed on his friends, he squealed on his friends. या अगर आप ये कहना चाहें कि एक महिला ऊंचे स्वर में चिल्लाई तो आप कहेंगे a woman squealed in a high pitched voice, a woman squealed in a high pitched voice.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।